Biharnamangs में आपका स्वागत है। बिहार नमन पब्लिशिंग हाउस के द्वारा प्रकाशित बिहार स्पेशल किताब biharsamanyavivarnika में दिए गए सात सौ एमसीक्यूज का हम अध्ययन करेंगे। इस क्रम में आज हम प्राचीन बिहार के इतिहास के प्रश्नों को जानेंगे। ठीक है, बिहार का इतिहास। इस बिहार के इतिहास में हम लोग प्राचीन बिहार के इतिहास के वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं पहले प्रश्न के साथ। हमारा पहला प्रश्न है, बिहार में सर्वप्रथम किस मुस्लिम शासक ने आक्रमण किया? आपके ऑप्शन है option A Alauddin Khilji, option B Bakhtiyar Kaki, option C Bakhtiyar Khilji, option D Sikandar, option E उपर्युक्त में से कोई नहीं, उपर्युक्त में से एक से अधिक। इसका सही उत्तर होगा बख्तियार खिलजी। बारहवीं शताब्दी में अर्थात ग्यारह सौ अंठानवे ईस्वी में बख्तियार खिलजी ने अपने पूर्वी विजय के क्रम में बिहार पर आक्रमण किया और यहाँ स्थित जो भी बौद्ध विहार थे उस बौद्ध विहार को तोड़ा और बौद्ध स्तूप को तोड़ा और बौद्धों की हत्याएं भी इन्होंने की। तो इसका सही जवाब हो जाएगा बख्तियार खिलजी। प्रश्न संख्या दो है, बिहार का नाम बिहार क्यों पड़ा? ऑप्शन ए घने जंगलों के कारण, ऑप्शन बी शिक्षण केंद्र के कारण, ऑप्शन सी बुद्ध धर्म के प्रसार के कारण, ऑप्शन डी बौद्ध विहारों के कारण, ऑप्शन ई उपर्युक्त में से कोई नहीं, उपर्युक्त में से एक से अधिक। इन चारों विकल्पों में सबसे सटीक उत्तर है वह है ऑप्शन डी, यानी बिहार का नाम बिहार में स्थित बौद्ध विहारों के कारण पड़ा। यहाँ ध्यान देंगे, बिहार में जो भी बौद्ध विहार थे वही बाद में अपभ्रंशित होकर के बिहार कहलाया। प्रश्न संख्या तीन है, नालंदा, विक्रमशिला और उदंतपुरी स्थित है। ऑप्शन ए बिहार में, ऑप्शन बी बंगाल में, ऑप्शन सी पाकिस्तान में, ऑप्शन डी झारखंड में, ऑप्शन ई उपर्युक्त में से कोई नहीं, उपर्युक्त में से एक से अधिक। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए बिहार में, यानी नालंदा, विक्रमशिला और उदंतपुरी विश्वविद्यालय हमारे बिहार राज्य में स्थित है, जिसमें कि नालंदा और उदंतपुरी बिहार शरीफ यानी नालंदा में स्थित है और विक्रमशिला भागलपुर जिले में स्थित है। प्रश्न संख्या चार है, बिहार में किन स्थलों से उच्च पुरा पाषाण तथा मध्य पुरा पाषाण काल के अवशेष मिले हैं? ऑप्शन ए है Nalanda, option B Gaya, option C Munger, option D Bhagalpur, option E उपर्युक्त में से कोई नहीं, उपर्युक्त में से एक से अधिक। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन ई उपर्युक्त में से एक से अधिक। यहाँ ध्यान देंगे, बिहार में जो भी खुदाई हुई है उस क्रम में नालंदा, मुंगेर, गया और भागलपुर इन चारों जिलों से उच्च पुरापाषाण तथा मध्य पुरापाषाण काल के अवशेष मिले हैं। उसमें यहाँ समझ ले कि उच्च पुरापाषाण में रहने वाले व्यक्ति अपने हथियार दो रूप में बनाते थे। पहला बनाता था पत्थर से और दूसरा बनाता था हड्डियों से।
प्रश्न संख्या पाँच है, बिहार में नवपाषाणिक बस्तियां कहाँ से प्राप्त हुई है? ऑप्शन ए चिरांद एवं चेचर, ऑप्शन बी ताराडीह एवं Maner, option C Munger, option D Senuwar. इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ई उपर्युक्त में से एक से अधिक। यहाँ ध्यान देंगे कि बिहार में नवपाषाणिक बस्तियां चिरांद एवं चेचर, मुंगेर, ताराडीह एवं मनेर और सेनुआर सभी जगह से प्राप्त हुआ है। प्रश्न संख्या छह है, बिहार में लोहे के व्यवहार का प्रथम साक्ष्य प्राप्त हुआ है। Option A Chirand, option B Taradih, option C Manjhi, option D A तथा बी दोनों। तो इसका सही उत्तर है डी ए तथा बी दोनों। यानी बिहार में जो लोहे के व्यवहार हुए हैं वह लोहे के व्यवहार के साक्ष्य हमको चिरांद से और ताराडीह इन दोनों जगह से मिलते हैं। आपको बता दें कि चिरांद जो है वह हमारे सारण जिले में स्थित है, ताराडीह जो है वह हमारे गया जिले में स्थित है और खुदाई के क्रम में चिरांद और ताराडीह दोनों स्थानों से लोहे के व्यवहार के प्रयोग मिले हैं, साक्ष्य मिला हुआ है। यानी यहाँ उस समय में रहने वाले लोग लोहे के व्यवहार का यूज करते थे, लोहे से बने हथियारों का यूज करते थे। अगला प्रश्न है, मगध का प्राचीन नाम क्या है? Option A Kikat, option B Ang, option C Senuwar, option D A तथा सी दोनों। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए कीकट, यानी मगध का प्राचीन नाम कीकट है। यहाँ ध्यान देंगे, ऋग्वेद के तीसरे अध्याय में कीकट नामक प्रदेश की चर्चा की गई है, जिसमें कहा गया है कि परमांगद नामक शासक कीकट प्रदेश पर शासन करता था और कीकट की पहचान आधुनिक मगध साम्राज्य और मगध प्रांत के रूप में की गई है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए कीकट। प्रश्न संख्या आठ है, सदानीरा कहा जाता है। ऑप्शन ए घाघरा को, ऑप्शन बी गंडक को, ऑप्शन सी गंगा को, ऑप्शन डी सरस्वती को। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी गंडक को। सदानीरा नदी गंडक को कहा जाता है क्योंकि गंडक में बारह हमेशा पानी भरा रहता है और इन सभी नदियों में सबसे पवित्र नदी गंडक नदी को माना जाता है और कहा भी गया है। और इसको अन्य नाम जैसे गंडक को हम लोग गंडकी और गंडक को हम लोग नारायणी के नाम से भी जानते हैं। तो इनके तीन नाम हो गए। आप इस तीनों नामों को याद रखेंगे, पीटी में तीनों नाम पूछा जा सकता है। अब यहाँ समझने वाली बात है कि गंडक नदी को जो सदानीरा है वह सदानीरा शतपथ ब्राह्मण में कहा गया है। यह भी काफी महत्वपूर्ण है, इन फैक्ट को भी आप याद रखेंगे। प्रश्न संख्या नौ है, किस आर्य ने मिथिला में आर्य केंद्र स्थापित किया था? Option A Janak, option B Yajnavalkya, option C Gautam, option D Madhav Videha. तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी माधव विदेह। शतपथ ब्राह्मण में ऐसा कहा गया है कि माधव विदेह जो कि एक आर्यन मूल के व्यक्ति थे, उन्होंने पूर्वी विस्तार के क्रम में, यहाँ आप ध्यान दें, हम मैप बना करके समझाने का प्रयास करते हैं। यहाँ ध्यान देंगे, माधव विदेह एक आर्यन मूल के व्यक्ति थे।
अभियान के क्रम में इन्होंने क्या किया, सिंधु नदी को पार करते हुए इस हमारे जो यह प्रांत हमारा बिहार वाला एरिया है, बिहार एरिया में गंडक नदी को पार किया। और गंडक नदी को यहाँ देखेंगे, जैसे बिहार का हम मैप में आपको बताने का प्रयास करेंगे, यहाँ पर देख ये आपको यहीं पे गंडक नदी बहती है, तो गंडक नदी को यह पार करके यह जो भी गंडक नदी से लेकर के और ये गंगा नदी के एरिया का ऊपर का जो भी हिस्सा है, इस ऊपरी क्षेत्र में क्या किया, माधव विदेह नामक व्यक्ति ने मिथिला में आर्य केंद्र का स्थापना किया। तो सही उत्तर हमारा हो जाएगा माधव। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या दस, प्रख्यात विद्वान गौतम और याज्ञवल्क्य किसके दरबार में रहते थे? Option A Janak, option B Madhav Videha, option C Bakhtiyar Khilji, option D A तथा बी दोनों। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option B Madhav Videha. Option D A तथा बी दोनों, ऑप्शन ई उपर्युक्त में से कोई नहीं, उपर्युक्त में से एक से अधिक। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा राजा जनक। यहाँ ध्यान देंगे माधव विदेह, माधव विदेह जो कि जिन्होंने मिथिला में आर्य केंद्र की स्थापना की थी, वह माधव विदेह के 25वें वंश के राजा थे। यानी इसको हम लोग इनके द्वारा जो वंश स्थापित किया गया उनको हम लोग कहते हैं विदेह वंश। और इसी विदेह वंश के जो 25वें राजा थे उस उसी राजा का नाम था राजा जनक, जो जिन्हें सीता के पिता के रूप में भी ख्याति प्राप्त है। तो इन्हीं राजा जनक के दरबार में यह दो व्यक्ति रहते थे, दो विद्वान रहते थे। पहला विद्वान थे हमारे गौतम और दूसरा विद्वान थे हमारे याज्ञवल्क्य जी। विधि और कानून पर नियम बनाते थे। यहाँ ध्यान रखेंगे, याज्ञवल्क्य जो थे वह विधि एंड का, वह कानून पर नियम बनाते थे और गौतम जी जो थे वह गौतम जी दर्शन की जटिलताओं को समझाते थे, दर्शन की जटिलताओं को सुलझाने का प्रयास करते थे। तो ये इस प्रकार ध्यान रखिएगा कि गौतम और याज्ञवल्क्य ऋषि जो थे या याज्ञवल्क्य थे वह राजा जनक के दरबार में रहते थे, उनकी शोभा बढ़ाते थे। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या ग्यारह, मिथिला में गणतंत्रात्मक व्यवस्था कब आरंभ हुई? ऑप्शन ए चौथी शताब्दी, ऑप्शन बी ईसा पूर्व चौथी शताब्दी, ऑप्शन सी छठी शताब्दी, ऑप्शन डी ईसा पूर्व छठी शताब्दी। इसका सही उत्तर होगा ईसा पूर्व छठी शताब्दी ईसा पूर्व में मिथिला में गणतंत्रात्मक व्यवस्था की स्थापना हुई थी। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या बारह, बिहार में सर्वप्रथम नगरीकरण के लक्षण कब प्रकट होते हैं? ऑप्शन ए ताम्र संस्कृति, ऑप्शन बी लौह, सी ए तथा बी दोनों, ऑप्शन डी सल्तनत काल, ऑप्शन ई उपर्युक्त में से कोई नहीं, उपर्युक्त में से एक से अधिक। यहाँ ध्यान देंगे कि बिहार में नगरीकरण के सबसे पहला प्रमाण पाया जाता है वह पाया जाता है लौह संस्कृति में, यानी हमारा ऑप्शन बी हो जाएगा। यहाँ ध्यान देंगे साथियों कि लौह संस्कृति में मानव सभ्यता क्या था कि झोपड़ियों झोपड़ी बना करके रहते थे और यह जो झोपड़ी हुआ करती थी वह एक दूसरे से सटा हुआ होता था।
और लौह संस्कृति में लोग कृषि कार्य भी किया करते थे, लोग शिल्प, यहाँ शिल्प उद्योग भी काफ़ी विकसित था, छोटे मोटे व्यवसाय भी किया करते थे। और सबसे बड़ी बात क्या है कि इन्होंने जो, इनकी जो झोपड़ी बनती थी, विकास से जो बस्ती का निर्माण होता था, उस बस्ती को घेरने की जो प्रथा है या घेरने का जो प्रमाण है वह भी सबसे प्रथम हमको लौह संस्कृति में ही मिलता है। यह बिहार के संदर्भ में लागू होता है। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या तेरह, वैशाली नगर की स्थापना किसने की? Option A Vishal, option B Trinbindu, option D Ajatashatru, option D Udayan, option E उपर्युक्त में से कोई नहीं, उपर्युक्त में से एक से अधिक। यहाँ ध्यान देंगे कि वैशाली नगर की स्थापना राजा विशाल के द्वारा किया गया था। अब समझते हैं कि राजा विशाल वो कौन थे। यहाँ ध्यान देंगे, अभी हम लोगों ने विदेह वंश की चर्चा की है जिसको कि माधव विदेह ने स्थापित किया था। तो विदेह वंश के चौबीसवें पीढ़ी के राजा थे, उनका नाम था राजा तृणबिंदु। उनका नाम था राजा तृणबिंदु और इनकी पत्नी थी अलम्बूसा। तो इन्हीं अलम्बूसा के गर्भ से ही राजा विशाल का जन्म हुआ था और जिन्होंने बाद में वैशाली नगर स्थापित किया था। यानी विशाल वैशाली नगर को स्थापित करने वाला व्यक्ति विदेह वंश से ताल्लुक रखता था। प्रश्न संख्या चौदह है, अंग महाजनपद का अंतिम स्वतंत्र शासक कौन था? पहला option A Brahmagupta, option B Brahmadatta, option C Bhatiya, option D Prasenjit, option E उपर्युक्त में से कोई नहीं, उपर्युक्त में से एक से अधिक। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी ब्रह्मदत्त। यानी अंग महाजनपद का जो अंतिम स्वतंत्र शासक था उसका नाम था ब्रह्मदत्त। प्रश्न संख्या पंद्रह है, चेदी वंश का अंतिम राजा का क्या नाम था? Option A Brahmagupta, option B Brihadratha, option C Jarasandha, option D Ripunjaya. तो यहाँ ध्यान देंगे कि चेदी वंश का जो अंतिम स्वतंत्र राजा था उसका नाम था रिपुंजय। इस प्रकार हमारा आंसर हो जाएगा डी रिपुंजय। प्रश्न संख्या सोलह है, महत्वाकांक्षी बिंबिसार ने अपने साम्राज्य के विस्तार के लिए, काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, साम्राज्य के विस्तार के लिए निम्नलिखित में से कौन सी नीति का पालन किया? ऑप्शन ए वैवाहिक संबंध बनाने की नीति, ऑप्शन बी युद्ध करने की नीति, ऑप्शन सी उसने ऐसा कुछ नहीं किया, ऑप्शन डी ए तथा बी दोनों दोनों, ऑप्शन ई उपर्युक्त में से कोई नहीं, उपर्युक्त में से एक से अधिक। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए ने वैवाहिक संबंध बनाने की नीति। बिंबिसार जब मगध साम्राज्य का शासक बना तो उन्होंने अपने विवेक का प्रयोग करते हुए आसपास के जो भी प्रांत थे या जो भी क्षेत्र था वहाँ की राजकुमार उन्होंने शादी किया और शादी करके अपने साम्राज्य का विस्तार किया। यहाँ ध्यान देंगे, इस साम्राज्य विस्तार करने के लिए बिंबिसार के द्वारा जो सबसे विशेष साम्राज्यवादी नीति का पालन किया गया था वह था वैवाहिक संबंध स्थापित करने की नीति, यानी विवाह के माध्यम से इन्होंने क्या किया, साम्राज्य का विस्तार किया। प्रश्न संख्या सत्रह है, कौशल नरेश प्रसेनजीत की बहन का क्या नाम था? Option A Kausal Kumari, option B Chelna, option C Kausal Devi, option D Kshema. इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी कौशल देवी, यानी कौशल नरेश प्रसेनजीत की बहन का नाम कौशल देवी था। प्रश्न संख्या अठारह है, निम्न में से कौन बिंबिसार की भार्या, भार्या का मतलब होता है पत्नी, पत्नी थी। Option A Kausal Devi, option B Kshema, option C Chelna, option D A तथा सी दोनों, ऑप्शन ई उपर्युक्त में से कोई नहीं, उपर्युक्त में से ए एक से अधिक। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ई उपर्युक्त, उपर्युक्त में से एक से अधिक। यहाँ ध्यान देंगे साथियों कि बिंबिसार ने, हमने पहले भी चर्चा किया था कि बिंबिसार ने अपने साम्राज्य विस्तार के लिए वैवाहिक नीति का पालन किया था। इसी वैवाहिक नीति को पालन करते हुए उन्होंने कौशल देवी, चेलना और क्षेमा तीनों से शादी किया था। अब समझते हैं कौशल देवी कौन थी। तो हमने पहले भी चर्चा किया कि कौशल देवी कौशल नरेश प्रसेनजीत की बहन थी। क्षेमा कौन थी? तो क्षेमा मद्र देश की राजकुमारी थी। यहाँ ध्यान रखेंगे, क्षेमा मद्र देश की राजकुमारी थी। और जो चेलना थी वह चेलना लिच्छवी राजा, लिच्छवी राजा चेटक की पुत्री थी। ये तीनों जो व्यक्ति थे, ये तीनों लोग, इन तीनों महिलाओं से बिंबिसार ने शादी करके अपने साम्राज्य का विस्तार किया था। प्रश्न संख्या 19 है, जीवक किस शासक या राजा का राजवैद्य था? राजवैद्य का मतलब हुआ कि डॉक्टर। पहला ऑप्शन है अजातशत्रु, ऑप्शन बी राजा जनक, option C Chetak, option D Bimbisara, option E उपर्युक्त में से कोई नहीं, उपर्युक्त में से एक से अधिक। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा बिंबिसार। जीवक जो कि राजवैद्य का प्रसिद्ध आयुर्वेदाचार्य भी था, वह बिंबिसार के दरबार में रहता था।
अगला प्रश्न है, बिंबिसार की मृत्यु कब हुई? ऑप्शन ए ईसा पूर्व 403, ईसा पूर्व 303, ईसा पूर्व 505, ईसा पूर्व 725 और ऑप्शन ई। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ई, यानी उपर्युक्त में से कोई नहीं। यहाँ ध्यान देंगे कि बिंबिसार की मृत्यु चार सौ तिरानवे ईसा पूर्व में हुआ था। चूंकि विकल्प में चार सौ तिरानवे नहीं दिया गया हुआ है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा ई, उपर्युक्त में से कोई नहीं। प्रश्न संख्या 21 है, अजातशत्रु के बचपन का क्या नाम था? Option A Dhanik, option B Manik, option C Kunik, option D B तथा सी दोनों, ऑप्शन ई उपर्युक्त में से कोई नहीं, उपर्युक्त में से एक से अधिक। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी कुनिक, यानी अजातशत्रु के बचपन का नाम कुनिक था। प्रश्न संख्या 22 है, गंगा के किनारे पाटलिपुत्र में एक दुर्ग, दुर्ग का मतलब होता है किला, एक दुर्ग का निर्माण किसने करवाया? Option A Udayan, option B Ajatashatru, option C Shishunaga, option D Chandragupta Maurya, option E. इसका सही उत्तर होगा बी अजातशत्रु। यहाँ आप ध्यान दें कि अजातशत्रु ने दो जगह किलों का निर्माण करवाया था। पहला निर्माण करवाया था किला निर्माण करवाया था पाटलिपुत्रा में और दूसरे किले का निर्माण करवाया था राजगीर में। इन दोनों किलों के निर्माण करने का उद्देश्य यह था कि अजातशत्रु लिच्छवी राज्य से, यहाँ ध्यान रखेंगे, अजातशत्रु लिच्छवी राज्य से अपने साम्राज्य की रक्षा करना चाहता था, तो इसी रक्षा के उद्देश्य से उन्होंने पाटलिपुत्रा और राजगीर में एक दुर्ग का निर्माण करवाया था ताकि लिच्छवी इन पर आक्रमण न कर सके और इनका राज्य सुरक्षित रह सके। प्रश्न संख्या तेईस है, किस मगध शासक के शासनाधीन मगध साम्राज्य की उत्तरी सीमा का विस्तार हिमालय की तलहटी तक था? Option A Ajatashatru, option B Chandrapradyot, option B Chand Pradyot, option C Shishunaga, option D Bimbisara, option E. इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए अजातशत्रु। अजातशत्रु जब मगध साम्राज्य का शासक बना तो यह काफी साम्राज्यवादी विस्तार नीति को पालन करने वाला व्यक्ति था। इन्होंने अपने आसपास के जो भी सामंत थे, जो भी अमात्य था, उन सब पर आक्रमण किया, उनको अपने में मिलाया और अपने साम्राज्य को विस्तार करते चला गया। और अजातशत्रु के समय में मगध साम्राज्य का विस्तार हिमालय की तलहटी पर था, जिसे हम लोग अभी शिवालिक की श्रेणी को समझते हैं। तो शिवालिक की शिवालिक श्रेणी के जो गिरिपाद का क्षेत्र था वहां तक सीमा के क्षेत्र का सीमा था। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 24, पाटलिपुत्र नगर की स्थापना किसने की? Option A Udayan, option B Gopal, option C Bhadrasen, option D Sanjay. उपर्युक्त में से कोई नहीं, उपर्युक्त में से एक से अधिक। इसका सही उत्तर होगा कि पाटलिपुत्र नगर की स्थापना उदयन ने किया था। उदयन एक मगध साम्राज्य उदयन मगध साम्राज्य पर शासन करने वाला व्यक्ति था। यहाँ ध्यान देंगे, उदयन अजातशत्रु का पुत्र भी था।
और उदयन शासक बनने से पहले चंपा का राज्यपाल था। यह भी काफी महत्वपूर्ण फैक्ट है, चंपा का राज्यपाल था। इसके संदर्भ में हमें दीप वंश से चर्चा मिलती है। दीप वंश में यह कहा गया है कि उदयन पाटलिपुत्र में या मगध का राजा बनने से पहले चंपा का राज्यपाल था। अब यहाँ ध्यान देंगे, उदयन जो था वह जैन धर्म को मानने वाला व्यक्ति था, वह जैन धर्मावलंबी था। और उन्होंने क्या किया, वो जब मगध साम्राज्य का राजा बना तो उन्होंने अपनी राजधानी को राजगीर से, राजगृह कह ले उसे, राजगृह से पाटलिपुत्रा स्थानांतरित किया। ये काफी महत्वपूर्ण फैक्ट है जो उदयन के संदर्भ में bpsc के द्वारा हमेशा प्रश्न पूछा जाता है। पाटलिपुत्र नगर की स्थापना उदयन ने किया। उदयन राजा बनने से पहले चंपा का राज्यपाल था। उदयन अजातशत्रु का पुत्र था और उदयन ने राजगृह से अपने अपना राजधानी पाटलिपुत्र स्थानांतरित किया था। प्रश्न संख्या 25 है, हर्यक वंश का अंतिम शासक कौन था? ऑप्शन एक Nagdashak, option B Nagsen, option C Nagavarma, option D Udayan, option E उपर्युक्त में से कोई नहीं, उपर्युक्त में से एक से अधिक। इसका सही उत्तर हो जाएगा नागदशक। यहाँ ध्यान देंगे कि हर्यक वंश का अंतिम राजा नागदशक था। अब यहाँ समझे कि नागदशक को 412 ईसा पूर्व में हत्या कर दिया जाता है। और हत्या कौन करता है? इनका एक अमात्य होता है, सामंत होता है, उनका नाम होता है शिशुनाग। यानी शिशुनाग ने 412 ईसा पूर्व में नागदशक का यानी हर्यक वंश के अंतिम शासक की हत्या करके मगध पर एक नए साम्राज्य, एक नए वंश का नींव डालता है या नए वंश की स्थापना करता है, उसको हम लोग कहते हैं शिशुनाग वंश। अगला प्रश्न है, मगध के किस शासक ने सर्वप्रथम कलिंग विजय प्राप्त की? Option A Ashoka, option B Kalashoka, option C Korandavarna, option D Ummak, option E उपर्युक्त में से कोई नहीं, उपर्युक्त में से एक से अधिक। इसका सही उत्तर है कि कलिंग पर विजय प्राप्त करने वाला सबसे पहला शासक हमारा अशोक था। इसकी चर्चा हाथी गुफा अभिलेख में किया गया है। इस अभिलेख में यह भी कहा गया है कि अशोक ने 261 ईसा पूर्व में कलिंग पर आक्रमण किया था और उस समय कलिंग का राजा था नंदराज। प्रश्न संख्या 27 है कि परिशिष्ट पर्वन क्या है? बौद्ध ग्रंथ, जैन ग्रंथ। तो यहाँ समझ ले कि परिशिष्ट वर्मन जैन ग्रंथ है जिनकी रचना हेमचंद्र के द्वारा किया गया है। प्रश्न संख्या 28 है कि किस मगध शासक ने सर्वक्षत्रांतक और एकराट की उपाधि ग्रहण की? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। आपके ऑप्शन ए है Mahapadmananda, option B Bimbisara, option C Ghanananda, option D Chandragupta, option E उपर्युक्त में से कोई नहीं, उपर्युक्त में से एक से अधिक। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए महापद्मनंद। ऐसा मगध शासक था जिन्होंने सर्वक्षत्रांतक और एकराट की उपाधि ग्रहण की थी।
इसके विषय में थोड़ा और समझ लेते हैं। जो महापद्मनंद थे, महापद्मनंद ने शिशुनाग वंश के अंतिम राजा नंदीवर्धन नंदीवर्धन को युद्ध में हराया था और युद्ध में हराने के बाद में मगध पर एक नए नंद वंश की शुरुआत की थी। अब यहाँ ध्यान देंगे कि नंद वंश की जो शुरुआत की थी तो इन्होंने सफलतापूर्वक मगध पर शासन भी किया था, यानी नंद वंश का शासक भी था और मगध पर स्वतंत्रतापूर्वक शासन भी किया था। एक हमारा बौद्ध ग्रंथ का या बौद्ध धर्म का एक पुस्तक है, उसका नाम है महाबोधि वंश। इस महाबोधि वंश में महापद्मनंद को उग्रसेन कहा गया है। और पुराणों में अभी जैसे जो टाइटल पढ़ते हैं सर्वक्षत्रांतक क्या एक राट, इसकी चर्चा पुराणों में की गई है। विभिन्न प्रकार के पुराण हैं जिसमें चर्चा किया गया है कि महापद्मनंद ही सर्वक्षत्रांतक है और एक राट है। प्रश्न संख्या उनतीस है, चंद्रगुप्त मौर्य ने मगध में मौर्य वंश की स्थापना कब की? ऑप्शन ए ईसा पूर्व 321, ऑप्शन बी ईसा पूर्व 318, ऑप्शन सी ईसा पूर्व 323, ऑप्शन डी ईसा पूर्व 318। यहाँ ऑप्शन यहाँ 418 होगा, इसे सही कर लें। ऑप्शन ई उपर्युक्त में से कोई नहीं, उपर्युक्त में से एक से अधिक, तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए 321। यानी चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा मौर्य वंश की स्थापना 321 ईसा पूर्व में की जाती, किया गया था। यहाँ ध्यान देंगे किसी किसी किताब में इसकी चर्चा 322 ईसा पूर्व के संदर्भ में भी किया जाता है। प्रश्न संख्या 30 है, मगध एक शक्तिशाली एवं समृद्धशाली साम्राज्य था, इसके क्या कारण थे? ऑप्शन ए शक्तिशाली एवं कुशल शासक का नेतृत्व, भौगोलिक सांस्कृतिक अनुकूलताएं, जल यातायात की सुविधा, उपजाऊ मृदा क्षेत्र, उपर्युक्त में से कोई नहीं, उपर्युक्त में से एक से अधिक। तो इसका आंसर हो जाएगा ई, उपर्युक्त में से एक से अधिक। यहाँ समझने का प्रयास करते हैं कि यह हमारा बिहार का मैप है और यह यह जो इलाका हमने राउंड किया है और कलर किया है, यह हमारा मगध क्षेत्र है। यहाँ एक गंगा नदी बहती है और उत्तर से हमारा गंडक नदी प्रवाहित होकर के आती है। अब हमको देखो, यहाँ प्रश्न में पूछा जा रहा है कि मगध को शक्तिशाली साम्राज्य या शक्तिशाली साम्राज्य बनने के क्या-क्या कारण थे। तो सबसे पहला शासन क्या कारण था कि शक्तिशाली एवं कुशल शासक। सही बात है कि मगध साम्राज्य पर जितने भी शासक रहे हैं, चाहे वो किसी भी वंश के हो, वो काफ़ी शक्तिशाली थे और उनका विचार था साम्राज्यवाद का विस्तार करना, यानी उन्होंने साम्राज्य को विस्तार किया और मगध को एक शक्तिशाली साम्राज्य बनाया।
ऑप्शन बी कह रहा है कि भौगोलिक सांस्कृतिक अनुकूलताएं। यहाँ देखेंगे कि यह जो इलाका मगध प्रांत का हमारा है वह गंडक और गंगा दोनों नदी के दोआब पे पड़ता है, यानी यह काफ़ी उपजाऊ क्षेत्र है। दूसरी बात क्या कि यहाँ हमेशा कृषि योग्य भूमि उपलब्ध होती है, सस्ते श्रमिक मिलते थे, तो इस क्षेत्र में कृषि कार्य बहुत अधिक होता था। लोग संभ्रांत थे, लोग खुशीपूर्वक रहते भी थे और विभिन्न संस्कृति के लोग भी यहाँ रहते थे। अगला ऑप्शन है कि जल यातायात की सुविधा। आप देख सकते हैं कि यहाँ गंडक नदी और गंगा नदी, इन दोनों नदियों से इनको क्या मिलता था कि जल यातायात करने की सुविधा मिलता था, जिससे कि यह अंतर्राज्यीय व्यापार भी किया करते थे। और उपजाऊ मृदा प्रदेश, आप देख सकते हैं कि संपूर्ण मगध क्षेत्र जो है वो संपूर्ण मगध क्षेत्र की भौगोलिक स्थिति ही ऐसी है कि वहाँ पर हमें हर साल मृदा पाई जाती है और मृदा में विभिन्न प्रकार की फसलों का उत्पादन किया जाता है। तो जो प्रश्न पूछा जा रहा है कि शक्तिशाली और समृद्धशाली साम्राज्य का क्या कारण थे, तो ये जो चारों ऑप्शन दिए गए हुए हैं वह चारों ऑप्शन इनके लिए उपयुक्त प्रतीत होता है, अतएव इसका उत्तर होगा उपर्युक्त में से एक से अधिक। अगला प्रश्न है, निम्न में से किनसे मौर्य साम्राज्य की जानकारी प्राप्त होती है? ऑप्शन ए है इंडिका, ऑप्शन बी अर्थशास्त्र, ऑप्शन सी अशोक के अभिलेख, ऑप्शन डी समाचार पत्र, ऑप्शन ई उपर्युक्त में से कोई नहीं, उपर्युक्त में से एक से अधिक। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी अर्थशास्त्र। यहाँ ध्यान देंगे कि मौर्य साम्राज्य के विषय में हमको जानकारी अर्थशास्त्र के विषय में अर्थशास्त्र के द्वारा मिलता है, जिसको कि कौटिल्य ने लिखा था। इन्हीं कौटिल्य को हम लोग चाणक्य के नाम से भी जानते हैं और इनका एक और नाम है विष्णुगुप्त। ये काफ़ी महत्वपूर्ण है और bpsc के द्वारा हमेशा हिट किया जाता प्रश्न है कि कौटिल्य का अन्य नाम क्या है, तो ध्यान रखेंगे कौटिल्य का अन्य नाम चाणक्य और विष्णुगुप्त इन्हीं को कहा जाता है। अब यहाँ ध्यान देंगे कि कौटिल्य जो थे वह तक्षशिला विद्यालय में शिक्षक थे, शिक्षक के रूप में अपना योगदान देते थे। तक्षशिला विद्यालय पाकिस्तान में स्थित है और यहीं पर चंद्रगुप्त मौर्य चंद्रगुप्त मौर्य पढ़ाई करते थे, शिक्षा लेते थे। तो दोनों की पहचान तक्षशिला विश्वविद्यालय में ही होती है। तो वही उसी के बाद में जब चंद्रगुप्त मौर्य शासक बनते हैं मगध साम्राज्य का और कौटिल्य उनके मंत्री बनते हैं, तो मौर्य साम्राज्य में किस प्रकार का शासन किया जा रहा था उसके विषय में शास्त्र जानकारी देता है, जिसे कौटिल्य ने लिखा था। प्रश्न संख्या बत्तीस है कि वृषाल या वृषल से क्या अभिप्राय है? ऑप्शन ए अति विशाल, उच्च कुल में जन्मा, निम्न वंश में जन्मा, शूद्र वंश में जन्मा, उपर्युक्त में से कोई नहीं, उपर्युक्त में से एक से अधिक। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी शूद्र वंश में जन्मा। वृषाल या विशल से संदर्भ होता है शूद्र वंश में जन्म लेने वाला व्यक्ति।
अगला प्रश्न है, रुद्रदामन संबंधित है। पहला ऑप्शन ए जूनागढ़ अभिलेख से, ऑप्शन बी एरन अभिलेख से, ऑप्शन सी सांची स्तूप से, ऑप्शन डी सांची अभिलेख से, ऑप्शन ई उपर्युक्त में से कोई नहीं, उपर्युक्त में से एक से अधिक। तो इसका सही उत्तर होगा जूनागढ़। यानी रुद्रदामन का जब भी चर्चा करते हैं या रुद्रदामन के विषय में हमको जो भी जानकारी मिलती है वह जूनागढ़ अभिलेख से प्राप्त होती है। जूनागढ़ अभिलेख गुजरात से प्राप्त किया गया है। अब जानते हैं कि रुद्रदामन कौन था। यहाँ ध्यान देंगे कि रुद्रदामन भारत के पश्चिमी क्षत्रप वंश का राजा था और यह शक राजा था। और इनके विषय में जो भी जानकारी मिलती है, इनका शासन प्रशासन कैसा चलता था, कितने कितने मंत्री रहते थे, वहाँ की स्थिति कैसी थी, सबकी जानकारी हमको जूनागढ़ अभिलेख से भी अभिलेख से मिलता है। हमें यह भी जानकारी मिलती है कि रुद्रदामन एक ऐसा शक राजा था जिन्होंने सातवाहन राजा दक्षिणापथ स्वामी सातकर्णी, यह भी काफी महत्वपूर्ण फैक्ट है कि सातकर्णी दक्षिणापथ स्वामी किसे कहा जाता है, तो सातकर्णी को वह सातवाहन राजा था। तो दक्षिणापथ स्वामी सातकर्णी को युद्ध में दो बार हराया था। यह भी काफी महत्वपूर्ण फैक्ट है जिसे आप लोग याद रखेंगे। प्रश्न संख्या चौंतीस है, चंद्रगुप्त का जन्म कब हुआ था? ईसा पूर्व 345, 345 ईस्वी, ईसा पूर्व 324, 324 ईस्वी, उपर्युक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए ईसा पूर्व 345, यानी चंद्रगुप्त मौर्य का जन्म ईसा पूर्व 345 ईस्वी हुआ था। अगला प्रश्न है, मेगास्थनीज दूत था सिकंदर का, सेल्यूकस का, चंद्रगुप्त मौर्य का, चाणक्य का, उपर्युक्त में से कोई नहीं, उपर्युक्त में से एक से अधिक। तो इसका सही उत्तर होगा मेगास्थनीज सेल्यूकस का दूत, दूत था। सेल्यूकस क्या था? सेल्यूकस, सेल्यूकस एक यूनानी शासक था। सेल्यूकस एक यूनानी शासक था जिन्होंने चंद्रगुप्त के दरबार में अपना दूत भेजा था मेगास्थनीज, और इन्हीं मेगास्थनीज ने चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में रहते हुए इंडिका नामक पुस्तक लिखा था। अगला प्रश्न है, भारत का मैकियावेली किसे कहा जाता है? Option A Chanakya, B Chandragupta, option C Chandragupta द्वितीय, ऑप्शन डी चंद्रगुप्त द्वितीय, चंद्रगुप्त तृतीय। उपर्युक्त में से कोई नहीं, उपर्युक्त में से एक से अधिक। तो इसका सही उत्तर होगा ए चाणक्य, यानी भारत का मैकियावेली चाणक्य को कहा जाता है। यहाँ ध्यान देंगे कि मैकियावेली इटली का रहने वाला था और यह महान दार्शनिक था, कवि था।
महान संगीतज्ञ था। प्रश्न संख्या सैंतीस, चाणक्य का अर्थशास्त्र हमें जानकारी देता है राज व्यवस्था के विषय में, व्यापार करने के नियम, कूटनीतिक संबंध सुधारने के नियम, ए तथा सी दोनों। इसका सही उत्तर होगा कि चाणक्य का जो अर्थशास्त्र लिखा गया हुआ है वह हमें मौर्य प्रशासन से संबंधित राज व्यवस्था के विषय में जानकारी देती है। यद्यपि इस अर्थशास्त्र में मौर्य साम्राज्य के समय में जो भी व्यापार नियम किए जाते थे उनकी भी चर्चा की गई हुई है, जो कूटनीतिक संबंध थे उनकी भी चर्चा की गई हुई है, परंतु सर्वाधिक जो चर्चा किया गया हुआ है वह चर्चा किया गया है राज व्यवस्था के संदर्भ में, इसलिए इसका उपयुक्त उत्तर होगा ऑप्शन ए राज व्यवस्था के विषय में। प्रश्न संख्या अड़तीस, कंटक शोधन एवं धर्मस्थीय है क्रमशः फौजदारी और दीवानी न्यायालय, क्रमशः दीवानी और फौजदारी न्यायालय, दोनों एक ही प्रकार के न्यायालय है, दोनों दंड देने के नियम है। ऑप्शन ई उपर्युक्त में से कोई नहीं, उपर्युक्त में से एक से अधिक। यहाँ ध्यान देंगे इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए क्रमशः फौजदारी और दीवानी न्यायालय। यहाँ ध्यान देंगे कि कंटक शोधन और धर्मस्थीय चंद्रगुप्त मौर्य के समय में न्याय व्यवस्था प्रणाली का एक अहम भाग था, जिसमें कि कंटक शोधन फौजदारी मामले को कहा जाता था और दीवानी न्यायालय को धर्मस्थीय कहा जाता था। प्रश्न संख्या उनचालीस है, सही सुमेलित करे। एक तरफ प्रांत दिया है, दूसरी तरफ राजधानी दिया हुआ है और हमें चूज करना है। यह कूट वाला प्रश्न है, हमें इसको सही कूट चूज करना है। अवंतीपथ, दक्षिणापथ, मध्य क्षेत्र, उत्तरापथ, तक्षशिला, पाटलिपुत्रा, सुवर्णगिरी, उज्जैन। अब यहाँ समझने का प्रयास करेंगे कि ये आखिर यह प्रांत है क्या, कि यह चंद्रगुप्त मौर्य के समय में जो उनका साम्राज्य था वो चार भागों में बांटा हुआ था। यही उन्हीं चारों भागों का चर्चा किया गया हुआ है, जिन चारों भागों का नाम था अवंतीपथ, दक्षिणापथ, मध्य क्षेत्र और उत्तरापथ। अब समझते हैं कि जो अवंतीपथ था वह अवंतीपथ इसकी राजधानी उज्जैन थी। जो दक्षिणापथ था इस दक्षिणापथ की राजधानी सुवर्णगिरी थी। जो मध्य क्षेत्र था उस मध्य क्षेत्र की राजधानी पाटलिपुत्रा था और जो उत्तरापथ था उसकी राजधानी तक्षशिला थी। अब यहाँ ध्यान देंगे तो यहाँ हम देखेंगे कि ऑप्शन सी जो है वह हमारे दिए गए प्रांत एवं राजधानी के सही सुमेल को सूचित करता है। तो इस प्रकार उनचालीस का उत्तर हो जाएगा सी। प्रश्न संख्या चालीस है कि मौर्य काल में संस्था नामक गुप्तचर व्यवस्था का उल्लेख मिलता है, उसके काम करने का तरीका क्या था। अब यहाँ ध्यान देंगे, ऑप्शन ए है वह घर घर जाकर जासूसी करता था, ऑप्शन बी वह घूम घूम कर जासूसी करता था, ऑप्शन सी वह सभाओं का आयोजन कर गुप्तचरी करता था, ऑप्शन डी वह एक जगह स्थिर होकर के गुप्तचरी करता था, ऑप्शन ई उपर्युक्त में से कोई नहीं, उपर्युक्त में से एक से अधिक। तो इसका सही उत्तर होगा कि संस्था जो है वह संस्था एक जगह स्थिर होकर के गुप्तचरी करता था। अब यहाँ देखेंगे हमारा यह उत्तर डी जो है यह इस उत्तर को सेटिस्फाई करता है। अब समझते हैं कि मौर्य काल में गुप्तचरी व्यवस्था थी, वह मौर्य काल में गुप्तचरी व्यवस्था दो प्रकार का हुआ करता था। पहला था हमारा संस्था और दूसरा का नाम था संचार। यहाँ ध्यान देंगे साथियों, जो संस्था में लोग काम करते थे वह एक जगह स्थिर होकर के गुप्तचरी करता था और जो संचार में व्यक्ति गुप्तचरी करता था वह घूम घूम कर मौर्य प्रशासन के या मौर्य साम्राज्य के अंतर्गत जासूसी करता था।
तो साथियों, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद कि आप लोगों ने इतना पेशेंसली हमें सुना। साथियों, अब इसका pdf भी उपलब्ध करवाया जा रहा है, जिसे आप डिस्क्रिप्शन में लिंक के माध्यम से डाउनलोड कर सकते हैं। यदि आज के डिस्कशन में आपको किसी भी प्रश्न में किसी भी प्रकार का शंका हो तो आप हमें बेझिझक कमेंट करें। तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने मित्रों को यह शेयर करें। और हम लोग इसे अगले वीडियो में मिलते हैं। इसी को हम लोग एंशिएंट हिस्ट्री को ही अगले कंटिन्यू करेंगे, यानी अब हम नेक्स्ट वीडियो में 41, 41 से आगे के प्रश्नों को देखेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।